Hello friends, I am Mankit. स्वागत है आपका अपने YouTube channel mankit72 way to success पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नई अपडेट आती है मैं आपको जानकारी जरूर देता हूं। और देखिए, मैक्सिमम चीज़ें मैं आपको टेलीग्राम पर ही बता देता हूं, क्योंकि आपका एग्जाम्स का टाइम है भाई, अपना एग्जाम पर फोकस रखो। और टेलीग्राम ग्रुप mankit72 इसीलिए ज्वाइन करवा रखा है कि सारी अपडेट वहाँ पर आ जाए। लेकिन ये एक जो चीज़ थी भाई, काफ़ी साथियों को पता नहीं चलेगा, ठीक है। मैंने आपको इन्फॉर्म तो पहले भी एक वीडियो में कर दिया था कि मेल की एक और लिस्ट आएगी, ठीक है। जो साथी पूछे सर PSTQualify का रिजल्ट, तो वो भी बता देता हूँ कब आएगा। PSTQualify का रिजल्ट कब आने वाला है और मेल की 4th list out हो चुकी है, क्या कट ऑफ रही है वो मैं आपको बता दूँ कि इस कैटेगरी के लिए रही है, और अभी और लिस्ट आएगी या नहीं कैटेगरी वाइज, वो भी सारी चीज़ें इस वीडियो में बताऊँगा। चैनल पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। ये भाई अपना टेलीग्राम ग्रुप है, इस पर देखिए सारी जितनी भी अपडेट है ना, जैसे आज ये था ये नोटिस, तो मैंने यहाँ पर डाल दिया था, वीडियो नहीं बना पाता हूँ मैं तो यहाँ पर डाल देता हूँ। प्रेग्नेंट फीमेल कैंडिडेट्स या कोई भी ऐसी अन्य कोई समस्या हो तो एडमिट कार्ड के साथ पंचकुला सेक्टर 6 में सिविल हॉस्पिटल में डॉक्टर स्नेह सिंह से रूम नंबर 301 में उपस्थित हो, क्योंकि फिर इनको पीएसटी वगैरह देने की नीड नहीं है, ठीक है। ये पिछली बार भी हुआ था, ऐसा नहीं है ये फर्स्ट टाइम हुआ है। मैं ये बता, ये चीज़ और बता दूँ, ऐसा नहीं है कि ये फर्स्ट टाइम हो रहा है, इससे पहले भी वाले HSSC चेयरमैन जो है उन्होंने भी सेम काम किया था। जो प्रेग्नेंट फीमेल है उन सभी को मौका दिया गया था बाद के लिए, ठीक है। तो उनका पीएसटी नहीं हुआ था, ये मुझे अच्छे से ध्यान है। तो अगर ये सोचो कि फर्स्ट टाइम हो रहा है, लेकिन देखिए अच्छा कदम है ये। और ये बता दूं, ये सारे नोटिस है ना यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। वीडियो बहुत ही कम बनाता हूँ मैं, लेकिन यहाँ पर सारी अपडेट प्रोवाइड करवा दी जाती है, ठीक है। तो टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना भाई, mankit72, इसीलिए बार बार कह रहा हूँ कि आपके लिए कोई इन्फॉर्मेशन मिस ना हो जाए। अब भाई जो अभी आई है ये एक, ये क्या आई है, नई अपडेट आई है। ट्वेल्थ पास बेरोजगारी भत्ता भाई 900 से 12 रुपये कर दिया है, और बीए पास मतलब ग्रेजुएशन का 1500 की बजाय 2000 कर दिया है। मास्टर्स जिसने कर रखी है 3000 की बजाय उनका 3500 कर दिया। 1 अगस्त 2024 से लागू माना जाएगा, ठीक है। जो वो मिलते हैं ना बेरोजगारी भत्ता वो। अब देख लीजिए भाई पीएमटी की 4th list लग चुकी है मेल कांस्टेबल की, और इसमें है ना बाकी कैटेगरीज की तो कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। अब कोई साथी सोच रहा हो कि और कैटेगरीज की B C A, B C B, general, इन सब की अगर सोच रहे हो तो भाई इनकी तो यहाँ पर देखिए पहले लिख दी है कि larger number of absentee candidates of SC category की वजह से कमीशन ने और एडिशनल कैंडिडेट्स को बुलाया है, और इनका पीएमटी होगा 13 तारीख को। जो पीएमटी क्लियर करेंगे उनका 14 को पीएसटी होगा, ठीक है। सारी चीज़ें यहाँ पर है। और कट ऑफ रही है 44.8041539। एससी कैटेगरी के ये सारे कैंडिडेट्स बुलाए गए हैं, ओके। और देख लीजिए भाई कितने कैंडिडेट हैं असेंडिंग ऑर्डर में। अब इनके एडमिट कार्ड आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। आज अभी डाउनलोड कर लेना, लिंक आपको मिल जाएगा, टेलीग्राम ग्रुप पर भी है। और इनके अंदर देखिए ये रहा भाई, तेरह तारीख को है इनका पीएमटी और पीएसटी है चौदह को। अभी बता रहा हूँ अपना वहीं रुक जाना जिसका पीएमटी क्वालिफाई हो जाए। जिनका रजिस्ट्रेशन नंबर, देखिए किसी का कोई रीज़न था, ओवर एज हो चुके हैं, कुछ और रीज़न था, तो यहाँ पर ये डाल दिया गया है उनका रजिस्ट्रेशन नंबर। कट ऑफ से ज़्यादा नंबर थे, date of discharge before four years and over age, मतलब ये सारी चीज़ें यहाँ पर साथ में दी हुई है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेरी आती है भाई क्वालिफाई की। मतलब सबसे बड़ी क्वेरी यही है, आप लोग पूछते रहते हो सर क्वालिफाई का रिजल्ट कब आएगा। मैंने पहले ही बता दिया था बारह तारीख को आपका रिजल्ट आ जाएगा। आपने मेरी वीडियो भी देखी थी बारह अगस्त को, अगर कोई चेंजेस ना हुए तो। अब चेंजेस क्या हुए हैं कि अब ये जो एससी कैटेगरी वाले नए कैंडिडेट्स आए भाई, इनका और साथ में होगा, ठीक है। तो आपको अच्छे से पता है कि क्वालिफाई का तो भाई एक साथ आएगा सबका रिजल्ट, ओके। तो इन सबका एक साथ रिजल्ट आएगा। अब आएगा आपका फोर्टीन को। लिस्ट इनके पास रेडी रखी है, अगर चाहें तो ये पहले भी डाल सकते हैं, बट फिर वही रहेगा ना कि एससी के बाद में आए, क्या पता कौन सा HSSC पहले ही जाती है भाई, केसों से बचा जाए। केस तो ऐसे है जैसे क्या बताऊँ, बस छोड़ो, ठीक है, HSSC की भर्तियों पर। तो बारह अगस्त पहले आना था, मतलब आज ही क्वालिफाई वाला, लेकिन जब इन्होंने फाइनल लिस्ट बनाई तो उसमें भाई एससी के कम कैंडिडेट रह रहे हैं, चार गुना से कम रह रही है, तो इसलिए अब एडिशनल कैंडिडेट्स को बुलाया गया है और उनका कल पीएमटी होगा, परसों पीएसटी हो जाएगा और उसके बाद परसों आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। फीमेल का भी साथ में ही देखने को मिल सकता है क्योंकि उनका पीएमटी हो चुका था, पीएसटी है अब, और पीएसटी के बाद, ठीक है, पीएसटी के जस्ट बाद उनकी अगर एडिशनल लिस्ट ना लगनी हुई, एक बार तो अब्सेंटी को मौका मिलेगा, ठीक है, दो दिन में सारे पीएसटी है, एक दिन में अब्सेंटी को मौका मिलेगा बस। उसके बाद हो सकता है कि चौदह को एक साथ दोनों की ही लिस्ट लग जाए, फीमेल की भी। और अब्सेंटी को मैं बता रहा हूँ, जो फीमेल अब्सेंट है भाई उनको मिलेगा भाई चांस। मैं पहले बता रहा हूँ, कुछ कि मेरे पास अभी तक मैसेज आए थे कि सर ऐसा होगा क्या भाई, मेल को मिला है तो आपको ही मिलेगा मौका, क्यों टेंशन उठा रहे हो, ठीक है। फिर दोनों को ही मिलेगा मौका, तो चूक मत जाना भाई अपना, जिसको जिस तरह जो कुछ करना है अपना कर कुरा कर अपना पीएमटी पीएसटी देकर पहुँचो जल्दी से। और ऑल द बेस्ट भाई सभी को मेरी तरफ से। एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करना शुरू कर दो, चौदह को आपकी लिस्ट आ जाएगी और एग्ज़ाम है ना लगभग, ठीक है, चौदह को आ जानी चाहिए आपकी लिस्ट। आपका एग्ज़ाम जो है इसी मंथ के एंड तक होने के चांसेज है, ये बात ध्यान रखना। और इसके अलावा अगर बात करें तो छप्पन सत्तावन की हो सकता है आज ही लिस्ट आ जाए, ठीक है, आजकल में आ जाएगी अगर अठारह अठारह को एग्ज़ाम हुआ तो, नहीं तो फिर एग्ज़ाम फिर से पोस्टपोन करेंगे ये, मैक्सिमम चांसेज आज आ जाएगी। तो ये सारी चीज़ें थी भाई, कुछ और रह गया हो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, किसी साथी की और कोई क्वेरी हो। लिस्ट मैंने बता दी, इसके बाद और लिस्ट नहीं आने वाली, ठीक है, क्योंकि आज भी लिस्ट आने वाली थी, आज ही लिस्ट आने वाली थी, जो आपकी क्वालिफाई की है। लेकिन फिर से कैंडिडेट कम रह गए किस कैटेगरी के, एससी कैटेगरी की, तो फोर्थ लिस्ट आपकी लग गई। मैंने आपको पहले भी कहा था एक लिस्ट लगेगी, दो लगेगी, तीन लगेगी और चार लिस्ट हो चुकी। जनरल की तो देखिए, जनरल कैटेगरी की कट ऑफ ऑलरेडी क्वालिफाई पर आ चुकी है, जनरल कैटेगरी की क्वालिफाई पर आ चुकी है, ध्यान होगा आप लोगों को। यस, जस्ट ऑन क्वालिफाई 47.50 इतने पर जनरल कैटेगरी की आ चुकी है। एससी की आज अभी आपने देखी होगी 43 थी शायद, 43 44। बीसीए की ऑलरेडी 41 पर है, ठीक है। जस्ट बीसीबी और ईडब्ल्यूएस इनकी है भाई 50 प्लस। किसकी है? बीसीबी और ईडब्ल्यूएस। और आप लोग ध्यान रखना, मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था जो साथी जनरल से फॉर्म फिलअप करेगा, ठीक है, उसको बेनिफिट होगा। स्टार्टिंग में बेनिफिट उसको ज़रूर होगा, ठीक है, लास्ट तक उसको जनरल में फाइट करनी पड़ेगी बस, बट उसको बेनिफिट होगा। और अभी देख लेना, उस टाइम आपको बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि अपनी ही कैटेगरी में अप्लाई करो, ये होगा वो होगा, कट ऑफ कम जाएगी। अभी इसी से अंदाज़ा लगा लो, अभी छप्पन सतावन की कट ऑफ देखना, अभी से बता रहा हूँ, बीसीबी की कट ऑफ हाई रहने वाली है जनरल के एक्सपेक्टेड, जनरल के अगेंस्ट में, और ईडब्ल्यूएस की भी क्या रहेगी, कट ऑफ हाई रहेगी। दोनों ही चीज़ें अभी बता दी है मैंने आपको, ठीक है। जब कट ऑफ आएगी तब भी देख लेना, मिनिमम 2 से 3 नंबर का डिफरेंस आपको मिल सकता है। ये मैक्सिमम भी हो सकता है, बट मिनिमम तो इतना डिफरेंस होगा, ये आपको अभी से बता रहा हूँ। और उस टाइम जो साथी नहीं मान रहे थे, जिसने अप्लाई किया है वो तो समझदार निकले भाई, जिसने नहीं किया और वो बॉर्डर लाइन पर थे, तो भाई अब मैं उनका कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। इसके बाद कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन है भाई, पूछ लेना। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक में शेयर करें। Telegram mankit72, Instagram mankit72। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।